आज हम जा रहे हैं जेम्मा नामक एक ड्रामा रोमांस फ़िल्म की व्याख्या करे बोवरी। ओपनिंग सीन के बाद मार्टिन जले हुए डोनट्स और ब्रेड के साथ बेकरी से बाहर आता है। उसकी पत्नी वैलेरी उसे डांटती है और उसे शेव करने के लिए कहती है। क्षण भर बाद वह चार्ली को देखता है। बोवरी मार्टिन के पड़ोसी ने जेम्मा की कुछ किताबें जलाई चार्ली की पत्नी। मार्टिन को ड्रिंक दिलाने के लिए किताबें जलाकर चार्ली अंदर चला जाता है। हालाँकि जब वह इसमें होता है तो मार्टिन गेम्मा की एक डायरी चुरा लेता है। बाद में उस रात मार्टिन अपने कमरे में जेम्मा की डायरी पढ़ रहा है। डायरी में जेम्मा चार्ली से अपनी शादी के बारे में लिखती है। जेम्मा लिखती है कि उन्हें चार्ली के बारे में उनकी पूर्व पत्नी की आवाज़ को छोड़कर सब कुछ पसंद है। कमरे में वापस मार्टिन मार्टिन पढ़ना जारी रखता है, फिर अपने कुत्ते के गस का सामना करता है और बताता है कि चार्ली और जेम्मा कैसे पहुँचे। एक रविवार की सुबह आने पर चार्ली और जेम्मा ने मार्टिन को बताया कि वे लंदन से हैं, इंग्लैंड। कहीं मार्टिन जेम्मा को एक साथ कुछ समय बिताने के बाद क्षेत्र के चारों ओर एक छोटे से भ्रमण पर ले जाता है। जेम्मा वेव्स मार्टिन को अलविदा कहता है। दो भागों में हालाँकि कोई भी देख सकता है कि मार्टिन के चेहरे के भाव से पता चलता है कि वह जेम्मा की प्रशंसा करता है। इस बीच मार्टिन बारिश के बाद अपने घर से जेम्मा को देखता है। जेम्मा कुछ रोटी खरीदने के लिए मार्टिन की बेकरी का दौरा करता है। जेम्मा को रोटी बनाना सिखाने की पेशकश करता है और वह फूल को रोल करते और मिलाते समय स्वीकार करती है। जेम्मा बाद में रात के खाने में मार्टिन के साथ फ्लर्ट करता है। वैलेरी जूलियन को डांटता है कि वह बहुत सारे वीडियो गेम खेलता है। गेम्मा अपने घर के अंदर विजी के अंदर अपने आगंतुक को अपने जिम रूम में ले जाती है और उसे अपने शरीर की फिटनेस को गंभीरता से लेने के लिए प्रोत्साहित करती है। अगले दृश्य में जेम्मा जॉगिंग और फिटनेस के अन्य रूपों को करते हुए दिखाई देती है। कभी कभी बाद में मार्टिन जेम्मा को देखता है और कहता है कि उसने अपना वज़न कम कर लिया है। जैसे ही जेम्मा एक मधुमक्खी को छोड़ना शुरू करती है, उसके कपड़ों में घुस जाती है और उसे पीठ में डंक मारती है। वह चिल्लाती है और मार्टिन को उसे बाहर निकालने में मदद करने के लिए बुलाती है। मार्टिन ने अपना गाउन खोल दिया और बी निकाल लिया। उसने कहा कि उसे जहर को चूसना होगा और गेम्मा ऐसा करते समय सहमत हो जाता है या छुट्टियों के लिए घर पर रहने वाले किसी अन्य पड़ोसी को देखता है, उन्हें और आ जाता है। जबकि मार्टिन अभी भी समझा रहा है कि उसके बीए जेम्मा ढहने के साथ क्या हो रहा था। थोड़ी देर बाद इरवे और मार्टिन को क्लिनिक के क्लिनिक में जेम्मा चलाते हुए देखा जाता है।
जेम्मा में उपस्थित डॉक्टर ने उसे बताया कि उसे मधुमक्खी के डंक से एलर्जी है। वह यह भी बताता है कि यही कारण था कि वह सदमे के क्षणों में चली गई बाद में समूह क्लिनिक छोड़ देता है, क्योंकि वे कार में यात्रा करते हैं। जेम्मा मार्टिन के कंधे पर सोते हैं और वह अगले दृश्य में मुस्कुराता है। विज्जी जेम्मा के चित्रों की सराहना कर रहा है, जबकि चार्ली और Mark watch football living room में कर रहा है। विजी गेम्मा पत्रिका दिखाती है, जहां वह अपने पूर्व प्रेमी पैट्रिक और उसके मंगेतर की तस्वीर देखती है। यह जेम्मा को पैट्रिक के साथ अपने प्रेम जीवन को याद करने के लिए प्रेरित करता है और कैसे उसने उसे दूसरी महिला के साथ धोखा दिया। अब वापस अपने होश में आत्मविज्जी और चार्ली छुट्टी के रूप में जेम्मा उन्हें अलविदा कहते हैं। चार्ली ने जेम्मा को अजीब हरकत करते हुए देखा और उससे पूछा कि क्या गलत था, लेकिन गेम्मा कोई जवाब नहीं देती। बाद में जेम्मा अपने कमरे में अपनी डायरी में लिखते हुए दिखाई देती है। अगले दिन जेम्मा बाजार में बाजार का दौरा करता है। वह हार्व से मिलती है और दोनों के बीच एक छोटी सी चर्चा होती है। इस बीच मार्टिन अपनी बेकरी जेम्मा से दोनों को देख रहा है और फिर घर पर एक धुन पर पेंटिंग और नृत्य करते देखा गया है। जब चार्ली आता है और उसे डिनर पार्टी की सूचना देता है तो कुछ समय बाद गेम्मा एक शराब की दुकान पर जाती है और हार्व से मिलती है, जो उसे अपने स्थान पर आमंत्रित करता है। थोड़ी देर बाद मार्टिन रोटी देने के लिए जाता है। जब उसे जेम्मा का वाहन दिखाई देता है तो वह जेम्मा की कार से हेलो कहने के लिए ड्राइव करता है, लेकिन वह उसे सुन नहीं पाई। उसकी कार में बजने वाले गाने के कारण क्षण बाद में गेमा हार्फ की जगह पर रुक जाता है। मार्टिन उसे हार्फ की ओर मुड़ता हुआ देखता है। जगह है और वह सावधानी से उसका पीछा करता है, जैसे हार्वे अपने महल के चारों ओर जेम्मा लेता है। रात के खाने के दौरान घर मार्टिन सोचता रहता है कि इतने बड़े घर में जेम्मा और हार्व एक साथ क्या कर सकते हैं। क्षण भर बाद मार्टिन ने जेम्मा की गर्दन पर एक निशान देखा और उसने निष्कर्ष निकाला कि वह और हार्व अगली सुबह निकल गए। बिन मार्टिन का निपटान करते समय वहां हार्व मिलता है और दोनों के बीच हार्व स्कूल के बारे में बात होती है। थोड़ी देर बाद हार्व और जिम अपने महल में बाहर निकलते दिखाई देते हैं। अगले दिन जेम्मा बेकरी में ब्रेड और क्रोइसैन खरीदने आती है। मार्टिन अपने पति के बारे में पूछती है और वह कहती है कि वह काम के लिए लंदन में है। जेम्मा के मार्टिन को छोड़ने के बाद पता चलता है कि वह भूल गई थी कि उसका क्रोइसैन मार्टिन उसे क्रोइसैन देने के लिए उसके स्थान पर जाता है, लेकिन वहां पहुंचने पर उसे जेम्मा और हार्वे बाहर निकलते हुए मिलते हैं। मार्टिन खिड़की के पास रहता है और दोनों को बात करते हुए सुनता है। जेम्मा हार्व को बताता है कि उनका रिश्ता केवल अस्थायी है। अगली वैलेरी रात के दौरान जागती है और अपने पति को नहीं ढूंढ पाती है। वह लिविंग रूम की जांच करती है और मार्टिन सोचती है और अगली सुबह से क्रोइसैन खा रही है। जेम्मा अपने पति से कहती है कि वह कैरिंगटन को टहलने के लिए ले जा रही है। बाद में वह यार्ड के माध्यम से चुपके से जाती है और हार्व के स्थान पर जाती है। जेम्मा उसे बताती है कि उनके पास केवल एक घंटे का समय है। इस प्रक्रिया के दौरान दोनों अपने प्रेम निर्माण के व्यवसाय में कूद जाते हैं। वे हार्व के परिवार की प्राचीन वस्तुओं में से एक को तोड़ते हैं। जेम्मा उसे विश्वास दिलाता है कि चार्ली उसे ठीक कर सकता है जब जेम्मा उसे अपने साथ ले जाता है। अगले दृश्य में जेम्मा मेल चेक करने जाती है। वह देखती है कि हार्व का एक पत्र उसे अलविदा कह रहा है। वह तुरंत हार्व को बुलाती है, लेकिन वह अब हार्व के स्थान पर रुक जाता है। हार की मां मैडम डेब्रे मैडम डेब्रेसिनी ने हार्व को सूचित किया, हार्व नहीं मिल रहा है। उसे बताता है कि उसने इसे मरम्मत के लिए एक अंग्रेज को दिया है। उनके तकरार के दौरान जेम्मा ने हार्व को फोन किया और वह फिर से फोन काट दिया। क्षण भर बाद जेम्मा हार्व की जगह पर जाते हुए दिखाई देती है, जब उसे उससे एक संदेश मिलता है कि वह इस समय आसपास नहीं है। जेम्मा आंसू बहाती है। अगली हार्व की मां चार्ली की जगह पर रुकती है और एंटीक मांगती है, लेकिन चार्ली उसे बताता है उस हार्व ने उसे कोई एंटीक हार्व की मां नहीं दी। फिर चार्ली को अपना कार्ड दिया, वह पेरिस चली गई। बाद में कार में हार्वी के साथ मार्टिन जो दूर है अपने आप को सोचता है कि वह सफल है। हार्व और जेम्मा को तोड़ने के बाद उस रात चार्ली ने जेम्मा से पूछा कि क्या वह प्राचीन वस्तुओं के बारे में कुछ जानती है और वह कहती है कि नहीं। वह चार्ली से कहती है कि वह उसके साथ कुछ चर्चा करना चाहती है, लेकिन वह कहता है वह इसे कुछ पलों के बाद सुनना नहीं चाहता। चार्ली ने अपना बैग पैक किया और घर से आंसू बहाते हुए घर से निकल गया। एक हफ्ते बाद मार्टिन ने कैरिंगटन को जंगल में एक भटका हुआ पाया। वह उसे वापस जेम्मा में ले गया, जो बदले में उसे जेम्मा में प्रवेश करने पर चाय के लिए आमंत्रित करता है। मार्टिन को मैडम डी ब्रूसिनी के वकील से प्राचीन रत्न के बारे में एक पत्र दिखाता है। मार्टिन को बताता है कि उसे प्राचीन वस्तु नहीं मिल रही है और उसे वकील को वापस लिखने के लिए मार्टिन की सहायता की आवश्यकता होगी। कुछ समय बीत जाता है और गेम्मा विजी से मिलने जाती है।
वह वहाँ पैट्रिक से मिलती है, जो उसे अपने मंगेतर के साथ अपने ब्रेकअप की सूचना देता है। पैट्रिक उसके साथ फ्लर्ट करता है और उसे दिन में बाद में उसके साथ समुद्र के किनारे आने के लिए कहता है। बाद में मार्टिन कैथेड्रल छोड़ रहा है, जब वह दूरी में एक दूसरे को गले लगाने वाले जेम्मा और पैट्रिक को देखता है। क्षण भर बाद पैट्रिक और जेम्मा रात के खाने में एक रेस्तरां में खाना खा रहे हैं। जेम्मा पैट्रिक को बताता है, वह उसके साथ फिर से कुछ नहीं करना चाहती। अब नेक्स्ट जेम्मा अपना कुछ सामान घर में पैक कर रही है, जब वह एंटीक देखती है, जिसे वह चार्ली कहती है, और रोते हुए उसे बताती है कि वह उसे कितना याद करती है। थोड़ी देर बाद घर में प्रवेश करने पर जेम्मा ने मार्टिन को चाय के लिए आमंत्रित किया। मार्टिन ने नोटिस किया कि उसने अपना अधिकांश सामान पैक कर लिया है। वह उससे पूछता है कि क्या गलत है और इस डर से कि जेम्मा खुद को समाप्त करना चाहती है। जेम्मा को पत्र भेजा था और उसने जेम्मा को तोड़ दिया और हार्वे को अलग कर दिया। जेम्मा ने उसे डांटा। उसे उसके जीवन का न्याय करने के लिए एक किताब का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। वह उसे सूचित करता है कि वह जेम्मा के लिए डर गया था और इससे पहले कि वह जेम्मा पेक्स छोड़ दे। अगले दृश्य में उसके होठों पर मार्टिन एक रोटी सेंकता है और उसे जेम्मा के दरवाजे पर छोड़ देता है। क्षण भर बाद जेम्मा दरवाजे पर दस्तक सुनती है। दरवाजा खोलने पर वह पैट्रिक को देखती है, जिसने उसे रोटी दी थी। उसके दरवाजे पर छोड़ दिया गया कोई पैट्रिक आता है और जेम्मा से कहता है कि वह बेहतर के लिए बदलने को तैयार है, तभी चार्ली टैक्सी में आती है। सेकंड बाद में चार्ली मदद के लिए बाहर दौड़ता है, मार्टिन फर्श पर जेम्मा के शरीर को खोजने के लिए अंदर जाता है, जबकि पैट्रिक उस रात बाद में कैबिनेट के पास बैठता है। शव परीक्षण रिपोर्ट से पता चलता है कि जेम्मा रोटी के एक टुकड़े पर घुट गई थी। मार्टिन की आंखें आंसू से भर जाती हैं, क्योंकि उनका मानना है कि वह अंतिम संस्कार में उसकी मृत्यु का कारण है। मार्टिन चार्ली से कहता है कि वह जेम्मा को समाप्त करने का दोषी है क्योंकि उसने उसे दी गई रोटी पर घुट गया, लेकिन चार्ली ने मार्टिन को बताया कि वह वही है जो वह मार्टिन को बताता है कि वह दोषी है। जब उन्होंने घर में प्रवेश किया तो उन्होंने पैट्रिक को जेम्मा पकड़े हुए पाया। उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि वे इसे देखकर बाहर निकल गए। पैट्रिक ने उसके साथ संघर्ष में शामिल होने से पहले उसे धक्का दिया। चार्ली को कम ही पता था कि पैट्रिक जेम्मा की मदद करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि वह कहानी सुनकर रोटी के टुकड़े पर घुट रही थी। पैट्रिक चार्ली से खुद को दोष न देने के लिए कहता है। पैट्रिक का कहना है कि यही कारण है कि जेम्मा ने रोटी पर दम किया क्योंकि वह उसके साथ संबंध बनाने की कोशिश कर रहा था।
अब वापस वर्तमान समय में मार्टिन जेम्मा की डायरी के माध्यम से पढ़ता है और पता लगाता है कि वह चार्ली के साथ समझौता करने के लिए तैयार थी और कुछ समय बीतने के बाद जूलियन घर में मार्टिन और वेलेरिया को सूचित करने के लिए आती है। उनके नए पड़ोसी के साथ फिल्म खत्म हो जाती है। मार्टिन नए पड़ोसी के साथ एक किताब के बारे में बात कर रहा है। दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद।